Hello guys, hope you are doing well. Friends, मैं वर्ब के बारे में बताया था, ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव आपको बता चुका हूँ, वर्ब के बारे में बता चुका हूँ, कितना पार्ट है, हर चीज़ के बारे में बता चुका हूँ। और मैं बताया था कि आपको GERUNDADVANCE के बारे में बताऊँगा, इन्फिनेटिव के बारे में बताऊँगा और पार्टिसिपल के बारे में बताऊँगा। तो आज चलते हैं, आज GERUNDADVANCE के बारे में पता चलता है। ये Advance verb एडवांस में आता है, ठीक है। वैसे थोड़ा सा थोड़ा सा ही चैप्टर है, इसलिए मैं सोचा थोड़ा एक कंसेप्ट समझा दूँ। GERUNDADVANCE, GERUNDADVANCE आखिर होता क्या है? GERUNDADVANCE ये क्या होता है? जीरंड जीरंड बोलता है, नहीं GERUNDADVANCE होता है। क्या? GERUNDADVANCE। GERUNDADVANCE का मतलब होता है क्रियावाचक संज्ञा। होता तो ये वर्ब है, क्या होता है? होता तो ये वर्ब है, लेकिन ये फंक्शन करता है, नाउन का फंक्शन करता है। और कैसे करता है चलिए हम आगे दिखाते हैं। जैसे वर्ब, वर्ब का फॉर्म रहता है, फर्स्ट फॉर्म रहता है, उसमें आईएनजी जुड़ जाता है। क्या होता है? आईएनजी जुड़ जाता है। जैसे रन है, रन है, आईएनजी जुड़ गया तो रनिंग हो गया। क्या हो गया? रनिंग। Do है, do verb है, फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब है, आईएनजी जुड़ गया तो क्या हो गया? डूइंग। ये सारे के सारे नाउन है। देखिए वर्ब ही होता है, ये कैसे यूज होता है। देखिए दुनिया में दो ही चीज है, इंग्लिश वर्ल्ड में दो ही चीज है जो सब्जेक्ट का काम कर सकता है, जो सब्जेक्ट का और ऑब्जेक्ट का काम कर सकता है। कौन कर सकता है सब्जेक्ट का काम और ऑब्जेक्ट का काम? एक तो नाउन कर सकता है, दूसरा प्रोनाउन कर सकता है। और GERUNDADVANCE हमेशा या तो सब्जेक्ट बनता है या तो ऑब्जेक्ट बनता है। कैसे बनता है चलिए देखते हैं। जैसे ये सब्जेक्ट होता है या ऑब्जेक्ट होता है, दो में से कोई एक हो सकता है। और सब्जेक्ट और सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट बनने का काम सिर्फ और सिर्फ नाउन और प्रोनाउन ही करते हैं। नाउन क्यों करता है और प्रोनाउन क्यों करता है? नाउन तो सब्जेक्ट होता ही होता है होता है, लेकिन नाउन के बदले ही प्रोनाउन यूज होता है, इसलिए नाउन के बदले प्रोनाउन यूज होता है। तो सब्जेक्ट का काम या तो सब्जेक्ट नाउन करेगा या तो प्रोनाउन करेगा। तो चलिए आज देखते हैं एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं। जैसे I like running, पसंद करते हैं। कौन पसंद करता है? मैं पसंद करता हूँ। क्या? व्हाट का, व्हाट का आंसर आया। क्या पसंद करता है? रनिंग, दौड़ना पसंद करता है। क्या? व्हाट, क्या पसंद करता है? दौड़ना पसंद करता है। कैसे पसंद नहीं करता है? ठीक है। Running is a good exercise, exercise है, अच्छा एक्सरसाइज है, एक अच्छा, ये ना, ये, ये नाउन है एक्सरसाइज, इसके लिए ये आर्टिकल आया है, गुड है, एडजेक्टिव है, is verb आया है। और सब्जेक्ट का काम वर्ब इस किसके लिए आता है? सब्जेक्ट के बाद वर्ब आता है। ये है running. What is good exercise? तो रनिंग is good exercise, दौड़ना स्वास्थ्य के लिए क्या, आ, क्या है? एक अच्छा व्यायाम है। Walking is good for health. अब देखिए हेल्थ है, फॉर है, हेल्थ के लिए, स्वास्थ्य के लिए गुड अच्छा है, इज आया यहाँ, ये वर्ब है। जब तक सब्जेक्ट नहीं आएगा वर्ब आएगा तो आएगा कैसे, तो walking. What is good for health, तो walking is good for health. आगे देखते हैं, she is good, good, she is good at swimming. क्या है? She is good at swimming. Swimming, swimming में अच्छा है। अब देखिए किसमें अच्छा है, स्विमिंग में अच्छा है। On what, on what, what का आंसर यहाँ भी है। On what she is good at, at what she is good, तो स्विमिंग में, क्या स्विमिंग पर बता सकते हैं। She is good at swimming, वह तैरने में अच्छा है। तो अब देखिए ये प्रपोजिशन, प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट ये आया और ऑब्जेक्ट का काम जानते हैं केवल और केवल नाउन करता है और स्विमिंग यहाँ नाउन बना है। तो GERUNDADVANCE, GERUNDADVANCE का काम हमेशा और हमेशा नाउन ही होता है, नाउन ही बनता है GERUNDADVANCE, ठीक है। जैसे I know running, मैं जानता हूँ, जानने का काम कौन कर रहा है, मैं कर रहा हूँ। What running, दौड़ना मैं जानता हूँ। आप इसको एक तरह से और बना सकते हैं, जैसे I know, know how to run. देखिए I know how to run, ए भी इन्फिनिटिव बन गया। देखिए I know जानता हूँ, how to to run, या इन्फिनिटिव में आ गया, नॉन फाइनाइट में आ गया, नॉन फाइनाइट में ही इन्फिनिटिव आता है। तो अगला वीडियो मेरा इन्फिनिटिव पे जाएगा, इन्फिनिटिव पे आप देख ध्यान रखिएगा इन्फिनिटिव क्या होता है। तो आप ध्यान रखिए कि GERUNDADVANCE हमेशा और हमेशा सब्जेक्ट का काम करता है या तो ऑब्जेक्ट का काम करता है, और वो हमेशा नाउन ही रहता है। Hope you have understood well, because this chapter, this, uh, topic is advance verb. So just be careful and write down this, uh, uh, what, uh, uh, theme, what we call theme also, and logic as well. So if you like this video, like, share and subscribe. Thank you.